नमस्ते, आप सभी का स्वागत है SunnyKaZayka में। Modak जो कि Ganesh जी का फेवरेट प्रसाद है, आज हम healthy वाला Peanut Modak बनाएंगे बिना शक्कर और घी के। खाने में जितना टेस्टी और healthy है उतना ही बनाने में भी आसान है। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना न भूलें। तो चलिए हम इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं Ganesh जी का नाम लेकर। गणपति बप्पा मोरया। ये देखिए, एक कप हमने मूंगफली ली है, इसको हमने घर पे ही रोस्ट कर लिया है। अब इसको हम मिक्सचर जार में डाल देंगे ग्राइंड करने के लिए। तो चलिए अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। चलिए अब खोल के हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से इसका पाउडर हो चुका है। बहुत ज़्यादा आप इसको मत पीसिएगा, नहीं तो ये तेल छोड़ने लग जाएगा। तो ये देखिए हमने पीस लिया है। आप चाहें तो इसको दरदरा भी रख सकते हैं, थोड़ा मोटा भी पीस सकते हैं। तो ये देखिए हमने एक पैन गैस पे चढ़ा दिया है। टू थर्ड कप हमने गुड़ लिया है जो हमने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है ताकि इसको पिघालने में आसानी हो। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, लगभग एक टेबलस्पून पानी था, ताकि हमारा गुड़ जो है वो आसानी से पिघल जाए। इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे बराबर, तो ये बहुत जल्दी से पिघल जाएगा। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए हमारा गुड़ जो है पिघल चुका है। हमें इसे पकाना बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ पिघालना ही है, बस इतना ही हमें करना है। तो ये देखिए हमारे बहुत अच्छे से पिघल चुका है। अब इसमें हम हमारी मूंगफली का जो पाउडर हमने बनाया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे, डाल देंगे इसमें हम। अब इसको हम स्पैचुला के मदद से इसको हम मिला लेंगे अच्छे से। तो चलिए अब इसमें हम डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का चूरा, वो दो चम्मच हम डालेंगे, जिससे कि इसका जायका और भी बढ़ जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर, जो हमने फ्रेश इलायची को कूट लिया था। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसमें बिल्कुल भी घी या तेल का इस्तेमाल नहीं किया है, हमने इसको healthy ही रखा है, क्योंकि जो मूंगफली है वो खुद ही तेल छोड़ देता है, तो इसे हमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह हम इसको अच्छे से चलाते जाएंगे। ये जैसे जैसे टाइट होते जाएगा हम इसको चलाते रहेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है, नहीं तो फिर ये कड़क हो जाएगा। तो ये देखिए अच्छे से टाइट हो चुका है अब हमारा। अब हम अपने गैस को ऑफ कर दिया है। अब ये हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है।
तो चलिए अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए, ताकि ये ठंडा हो जाए तो हम इसको आसानी से बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारा कितना शाइनिंग लग रहा है। ये हमने जिसमें इसमें बिल्कुल भी घी या तेल का इस्तेमाल नहीं किया है, मूंगफली ने खुद ही तेल छोड़ दिया है। तो ये देखिए ये हमने संचा लिया है, स्टैंड लिया है Modak का। इस तरह से उसको हम खोल लेंगे और उसको घी से हम हल्का हल्का ग्रीस कर देंगे। इस तरह से देखिए ब्रश की मदद से हमने ग्रीस कर दिया है इसको। अब इसमें हम थोड़ा सा तोड़ के इस संचे में हम इसको डाल देंगे। ये थोड़ा वापस हम लेंगे थोड़ा और, और इसको हम डाल देंगे। इसको हमको एकदम टाइटली भर देना है, एकदम प्रेशर देके, ताकि इसके साइड में जो भी डिज़ाइन है वो Modak का अच्छा से आ जाए। तो ये देखिए हमने अच्छे से दबा दिया। चलिए खोल के देखते हैं। वाह, ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे Modak का डिज़ाइन आ गया इसमें संचे में। ये देखिए। तो चलिए दूसरा वाला भी हम इसी तरह से डाल देंगे और अच्छे से उसको प्रेस कर देंगे ताकि उसकी डिज़ाइन जो है अच्छे से आ जाए। ये देखिए ये भी बहुत अच्छे से डिज़ाइन खिल के आया है इसमें भी। तो इसी तरह हम बाकी के जो है Modak इसी तरह हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे Modak को अच्छे से बना के तैयार कर लिए हैं। तो ये देखिए हमारे जो healthy वाले Modak जो है बिल्कुल बनकर तैयार हो गए हैं। इसे हमने पिस्ता और गुलाब की पंखुड़ियों से सजाया है। तो आप इस Ganesh उत्सव पर इसे ज़रूर बनाएं और हमें भी ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा है। तो चलिए अब जल्दी मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।